इद पर सल्मान खान की फिल्म प्रदर्शित होना अब परंपरा बन चुका है इस बार इद पर ट्यूबलाइट देखने को मिलेगी सल्मान खान चाहते हैं कि उनकी फिल्म अब ज्यादा से ज्यादा कलेक्शन करें बाहुबले 2 का हिंदी वर्जन का कलेक्शन तो 500 करोड के आसपास है उसके बाद 380 करोड रुपए के कलेक्शन के साथ दंगल का नमबर आता है सल्मान चाहते हैं कि उनकी फिल्म इन दोनों फिल्मों से आगे निकले और इसके लिए सल्मान ने हाथ यूजना बनाई है आम तोर पर बड़े सितारों की फिल्मे जब प्रदर्शित होती है तो पहले विकेंड पर टिकेट रेट बढ़ा दिये जाते हैं फिर वीग डेज में रेट कम कर दिये जाते हैं लेकिन दंगल के दोरान आमेर ने फैसला लिया था कि पूरे सप्दा के दोरान टिकेट रेट समान ही रखे जाए जिसका लाग उन्हें मिला भी इसी नीती पर सल्मान की ट्यूबलाइट भी चलेगी खाल ही में ट्यूबलाइट के मेकर्स ने अपने डिस्रिब्यूटर्स के साथ एक मीटिक रखी और फैसला लिया कि ट्यूबलाइट के टिकेट रेट पूरे सप्दा तक समान रहेंगे